हे गाइस, देखिए आज हम डाइवर्सिफिकेशन के ऊपर डिस्कस करेंगे। देखो सरकार बहुत सारी ऐसी कंपनियाँ जो नहीं चल पा रही है, अब क्या करेंगे, वो सभी लोगों को डाइवर्सिफाई कर देंगे। मतलब अगर सरकार की वो कंपनी है तो वो बेच देंगे, बोलेंगे भाई अब मुझसे नहीं होगा, अब जो प्राइवेट है वो चलाएँगे, मतलब वो प्राइवेट के हाथों में चला जाएगा। अब एक एग्जाम्पल देता हूँ, शिपिंग कॉरपोरेशन। शिपिंग कॉरपोरेशन केवल थर्टी रुपीज़ का शेयर था। अब सरकार को इसको डाइवर्सिफाई करने में लगभग साल भर तो लग ही गए, एक डेढ़ साल तो लग गया, लेकिन ये शेयर लगभग थर्टी रुपीज़ से वन फिफ्टी रुपीज़ हो गया। खबर कुछ नहीं, सेम लगभग जब सरकार के पास ये कंपनी थी तो पिछले पाँच या दस सालों से ये शेयर केवल थर्टी रुपीज़ के आसपास, थर्टी रुपीज़ के आसपास था, लेकिन जैसे ही प्राइवेट के हाथों में जाता है ये शेयर का वैल्यू चार पाँच गुना बढ़ जाता है। सोचो, उसी तरीके से बैंकिंग सेक्टर में बहुत सारे ऐसे बैंक हैं जिन्होंने आरबीआई लिस्ट बना रखा है कि भाई ये सारे बैंक को हम क्या करेंगे, डाइवर्सिफाई कर देंगे, क्योंकि ये अब हमसे नहीं हो पाया करके। तो एक बैंक बच गया था जिसका नाम आ चुका है यहाँ पर अभी, और वो है uco बैंक। पहले शायद इसमें कंफ्यूजन थी या इसका अ, मतलब क्लैरिफाई नहीं हुआ था कि ये बैंक भी डाइवर्सिफाई होगा करके, अब ये जो है मतलब दूसरों को हाथों में जाएगा, बेच दिया जाएगा डायरेक्ट। तो ऐसी खबर नहीं आई थी पहले, लेकिन अब ये खबर आने लगे कि ये इसको भी बेचा जा सकता है, ये भी लिस्ट में आ रहा है, जिसके दम पे ये स्टॉक में आपको तेज़ी देखने को मिल जाएगी। लगभग थर्टीन रुपीज़ का स्टॉक है। और देखो भाई, जब भी किसी स्टॉक का डाइवर्सिफिकेशन होता है तो ये एक अच्छी बात होती है, वो शेयर वो कंपनी का वैल्यू बढ़ जाता है। भाई अगर प्राइवेट लोग खरीद रहे हैं ना, प्राइवेट वाले, तो भाई वो सोच समझ के ही खरीदेंगे, अगर ये उनके लायक होगा तो ही खरीदेंगे। और नीचे में भी आरबीआई की तरफ से बहुत ज़्यादा यहाँ पर खबर देखने को मिली है, लगभग देख सकते हैं यहाँ पर देख लो you, uco bank के बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो ये देखो भाई, uco बैंक भी जो है अब पीसीए के अंदर जो है प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन के अंदर जो है ये आ चुका है। और ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बोल रहा है। क्यों बोल रहा है? इसके सारे जो है रिजल्ट देखने के बावजूद के बाद बोल रहा है, जितने भी इसके प्रॉफिट आए हैं पहले पीछे आगे पीछे सभी चीज़ को देखने के बाद बोल रहा है कि भाई ये कंपनी कुछ ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रही है और हमारे पास रहेगी तो और ये कंपनी जो है आपको केवल लॉस और लॉस ही निकाल के देगी, इससे अच्छा है कि भाई बेच दो। देखो दो तरीके, दो तरीके के असेट होते हैं, एक होता है डिप्रिशिएबल, एक होता है अप्रिशिएबल। तो सरकार के पास अगर डिप्रिशिएबल है तो हटा दो भाई। देखो सरकार को कभी नुकसान नहीं होना चाहिए, याद रखिए, सरकार को नींद में भी नुकसान नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि भाई अगर सरकार को नुकसान होता है तो आपको नुकसान होता है। सरकार है कौन? मोदी जी सरकार है। कौन है? नितिन गडकरी जी सरकार है। है कौन सरकार? भाई आप सरकार हो, आप याद रखो, आप केवल एक एक वोट दे दे के उनको, उनको आपने दिया है तो आपका बैंक अकाउंट से एक एक रुपया जो टैक्स करता है ना, जिसके दम पे देश चलता है, और वही पैसा जो है वहाँ डूब रहा है ऐसे ऐसे बैंकों में। तो इसलिए जो है सरकार यहाँ पर एक्शन ले रही है। तो आरबीआई के अंडर ये बैंक का भी नाम आ गया है।
और यहाँ पर कुछ रीज़न भी बताए जा रहे हैं, बताया जा रहे हैं 2017 in view high non performing asset, negative return on asset, last year, in the last year लगभग bank posted a full year net profit 167.04 crore. इतना तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ, कुछ छोटे-छोटे जो प्राइवेट बैंक होते हैं वो क्वार्टर में ही परफॉर्म कर देते हैं। तो ये सारी चीज़ों को देख के यहाँ पर अगेंस्ट होपिंग, मतलब यहाँ पर लगभग 2436 का जो यहाँ पर ये कोशिश किया जा रहा था, लेकिन काफ़ी मतलब रिजल्ट अच्छा नहीं था। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि कंपनी के चारों तरफ से परफॉर्मेंस अच्छे नहीं है, रिजल्ट में हो जाए या किसी तरीके से परफॉर्मेंस में हो जाए या प्रॉफिटेबिलिटी में हो जाए, इस वजह से इस बैंक को हटाया जा रहा है। बाकी फंडामेंटल टेक्निकल देखने की जरूरत नहीं है, इसी खबर के दम पे ये स्टॉक दौड़ने की कोशिश करेगा। बाकी यहाँ पर देख सकते हो टाइम बहुत कम है, ऊपर में देख लीजिए तो मॉर्निंग का टाइम है तो भाई जल्दी जल्दी वीडियो बना के डाला जाता है। इवनिंग में मैं आपको फुल डिटेल में वीडियो डाल दूंगा। और अगर आप बाज़ार में नए हो, स्टॉक मार्केट में नए हो, तो अपना डीमेट अकाउंट एलिस ब्लू में ओपन कर सकते हो। भाई यहाँ पर देखो आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिला। हम देखो मैं वही आपको बोलता हूँ यहाँ पर करने के लिए जहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिले। यहाँ पर क्या-क्या बेनिफिट देखने को मिलेगा एक बार देखोगे तो आप भी चौंक जाओगे। देखो हर जगह आपको जब भी इंटरडे वगैरह करते हो तो आपको कितना ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर आपको लगता है, सही है ना। सोचो ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ करके आपको कितना पैसा लेता है, लेकिन यहाँ पर केवल फिफ्टीन रुपीज़ लगता है पर ऑर्डर। सोचो ये जो आपको सेविंग देखने को मिला भाई पच्चीस परसेंट आप यहाँ पर सेव कर पा रहे हो, ट्वेंटी फाइव परसेंट। और यही ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव परसेंट करके सोचो महीने में आपका चार पाँच हज़ार बच जाएगा। जो छोटे निवेशक हैं उनकी बात है, और जो बड़े निवेशक हैं वो तो फिर भाई बहुत ज़्यादा पैसा बचा लेंगे। ये चीज़ हो गई। और फिर यहाँ पर एल्गो ट्रेडिंग आपको बताया जाता है, एकदम मशीन की तरह रोबोट है वो, मतलब आप बस सेट कर दो वो ऑटोमेटिक आपके अकाउंट में प्रॉफिट करके डाल देगा, कोई टेंशन झंझट है ही नहीं है। आप कोई भी काम कर रहे हो करते रहो, बस यहाँ पर एक बार सेट कर दो, बात, बात खत्म हो गई। यहाँ पर देखो भाई डेरिवेटिव में भी कर सकते हो, इक्विटी में भी कर सकते हो। यहाँ पर जो भी लैंग्वेज में आप बात करना चाहते हो, किसी भी देश के कोने में कोने किसी भी भाषा में आप बात करना चाहते हो तो ये आपको हेल्प करेंगे उसी लैंग्वेज में। और उसके बाद बाद यहाँ पर देख सकते हैं एजुकेशन वेबिनार वगैरह जो है ये आपको प्रोवाइड करवाते हैं। इससे होता क्या है कि लोगों को नहीं पता होता भाई, उनको ट्रेनिंग दी जाती है, समझाई जाती है कि भाई देखो ये टेक्निकल चार्ट है, अभी ये हाई पे है तो यहाँ पर बेच दो और यहाँ पर और यहाँ पर बेच दो और फिर यहाँ पर खरीद लो, फिर यहाँ से ऊपर जाएगा। तो ये सारे टेक्निकली उनको फंडामेंटली चार्ट रीड करना बताया जाता है, एक तरीके से नॉलेज दिया जाता है, ये सारी चीज़ें उनको फ्री में दी जा रही है एलिस ब्लू में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री में है भाई, बिल्कुल फ्री में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।